वेलकम दोस्तो आज की वीडियो से हम स्टार्ट करते हैं अपना फर्स्ट वोड लिखना ठीक है तो इस वीडियो में हम क्या के कवर करने वाले हैं मैं बता देता हूँ आपको कि अपना फर्स्ट वोड लिखेंगे है एलो वाट जिया जो भी है उसके बाद हम देखेंगे jsx क लो टो पर जाता है अगर आप यहांपर कुछ भी टेक्स ट्व्वे महनलभी ताइट्ल चेंज रहा हूँ ठीक है ऐसी डाल दीन मेंने सेव करा यह मेंना ह्व्र टाइर टाइटल चेंज हुके और रिमूव कर दिया मैंने सेवरा मैंनेe тइटल चेंज गया अब इसके index.html पर sorry index.js पर एप के अंदर यह रहा तो यहां पर जो कमेंट है यह भी मैं उटा जेता हूँ इसके अंदर report web vitals यह मैंने last video में cover कर दिया है कि यह क्या होता है तो अब देख लेना उसके बाद ही हमारा जो code यह काम कर रहा है यह कैसे आ रहा है यह है लोग दिखा हुआ तो अभी तो यह component से आ रहा है तो component में अभी बताने नहीं जा रहा है आपको component बाद में बताऊंगा तो जो भी काम आ रहा है वो इससे आ रहा है अगर मैं इसको remove कर देता हूँ और इसको refresh करता हूँ मैं यह पर तो कुछ भी नियाए blank पी जाए मेरा ठीक है अब यह मेरा code आये कैसे सब पोश करो मैं इसको खुद बनाता हूँ इसको मैं comment कर देता और यह मैं अपने आप लिखने की कोसिस करता हूँ रियक डॉम उसके बाद आपको लिखना रेंडर उसके बाद आप पहला parameter होता है इसमें अभी छोड़ देता हूँ उसके बाद तो लो पहला parameter बताई देता हूँ कि इसमें आप लिखोगा अपने html के tag जो भी है मतला html tag नहीं बोलोगा अब jsx बोलोगे कि jsx लिखोगा आप जैसे में को लिखना है heading h1 उसके बाद अंदर लिखना है hello code improve ठीक है अब यह केवल मैंने इतना लिखा है इसमें जैसे हम html लिखते है न अपने h1 hello code improve और उसके बाद अगर कुछ भी लिखना है तो लिख दो उसके बाद जो second parameter है कि जो यह हमने code लिखा है अब इसको दिखाना भी है इसको दिखाएंगे कहां पर तो इसको दिखाएंगे हम यहां पर जो हमारा html का code लिखा हुआ हो है index.html यहां पर एक div है उसकी आईडी है रूट तो उस पर दिखाना है तो उसके लिए नोने लिए यूज करा हुआ है डॉक्यूमेंट डॉट यहां पर जो आईडी है वो है रूट बस इतना करना मैं यह मैंने सेव कर दिया यहां पर जाके मैं रिफ्रेस्ट करूँगा तो यह दो को आगे हेलो क्या होता जावास्किप एक्सेमेल जो क्या करता हूँ आपको पर्मीशन देता है है एस्टीमल को उसमें जावास्किप के अंदर लिखने की यहां मैंने डैफिनेशन लिक्वीट रखिए इसकी जी एसक्स अलाव उस टू राइट एस्टीमल इन रियक्ट ठीक है तो मान ल क्यां धो इसके अंदर और भी कोड लिखना है को जैसे सब्देश करो कि इसके अंदर एक को टैग लिखना है कर दो एस ट्यू और यहां पर लिख दिया मैं नैस्ट हैंग्स्ट कर दिया है एस्टी मैं अबी देखर बी रहा है क्यों देर आ आपको क्योंकि यह नảng लेन में नहीं जाने दे रहे तो उस के लिए आपको क्या करना पड़ेगा या तो इसको एयरे बना दो ऐसे एयरे बना के और बीच में कोमा डाल दो आप को मैं को मा दो डालोगी पहले स्टिंग हो गया पहली वैली दूसरी वैले अब इसको सेव करोगा आप यह आगे, सेम अगर और वेल्यू चाहिए तो आप क्या करो इसको कोपी करो, यहां प्रेश्ट करो, कोमा लगा के, यहां एडिंग धड़ कर दो आप, यह आगे, तो यह तो बेकार तरीक है न, आप कब तक कोमा लगाते जाओगे इसमें, कि यह लगा, जब भी कोई नई बनाना होगा और एरे बनाना पड़ेगा, तो यह चीज़ बेकार है, तो इसके लिए आप क्या करो, एक में डिब ले लो आप, जैसा भी, मतलब इस एरे को हटा दो, इस सब को एक ही डिब में बाद दो, स्टार्ट और बंद कर दो, अभी सारा काम एक में ही आ जाएगा, आ अब लेकिन इसमें प्रॉलम क्या है, प्रॉलम यह है, अगर आप यहाँ पर जाओको तो एक बिना वज़े एक डिब अपने आपन के आ रहा है, जो कि रूट के अंदर यह होना नहीं चाहिए था, ठीक है, तो इसको अटाने के लिए या तो फ्रेग्मेंट यूज का सकते ह होंगा बाद में, तो अभी किवल इतना समझ लो, कि जो डिव है, इसको अटा दो, सिंपल यह टैग ओपन कर दो, और बंद कर दो, तो अब आपका डिव चला जाएगा, इसको जैसी रिफ्रेश करोगे, तो इस डिव के अंदर सिंपल आ रही है, यह सारी चीज़ है, ठीक ह चलो यह चीज के लिए हो गया, अब मैं आता हूँ, जैसे काम करता है, इसको वापे से एक लाइन ही बना देता हूँ, यह एक लाइन बन गी, जैसे एसे काम करता है आपका, कि हाँ, जैसे ची डैफिनेशन में ने दे दी, कि जावा स्किप्ट के अंदर आपको HTML कोड को लिखने के काम करता है अगर मानलो ये कोड में JSX के थुरू नहीं लिखना अपने according लिखना है जैसे जो जावा स्किप्ट होती है तो आपको क्या करना पड़ेगा आपको करना पड़ेगा react.render उसके बाद आपको इसमें करना है react.createElement उसमें पहला tag होता है आपका मतलब जो tag होते हैं HTML डिव डिव, h1, p जो tag होते हैं सारे वो डिफेंड करने हैं उसके बाद इसमें attribute को उन्चाने चाहिए attribute मतलब कि आपको id देनी है id मैंने दे दी first first div साथ में कुछ और भी देना है आपको class name देना है तो इसमें न क्या जो class देते हैं जैसे हम normal लिखते हैं class तो इसमें आप class नहीं लिख सकते कि class इनका पहले सी reserve keyword है तो आपको लिखना पड़े हैं class name class मैंने लिख दिया है मैंने लोग कोई color की class लिख दिता हूँ मैं red color class ऐसी लिख दिया मैंने ठीक है उसके बाद तीसवा parameter जो होता वो होता आपको content मैंने क्या लिखना text क्या लिखना है text मैं लिख दिता हूँ hello code improve ठीक है यह तना लिख दिया मैंने उसके बाद जो second parameter आपको सेम यह आजाएगा कि यह value आपको कहाँ पर डालनी है यह डालनी है आपको जो devair root id उस पर डालनी है यह आपका कुछ error आगया है class name अच्छा equally यह आपको colon आएगा यह आगया इसके अंदर हम जाएंगे तो यह देखो जो हमने id define करें यह first div और color यह भी आगया तो मतलब यह दूसरा वालो parameter होता है attribute के लिए अब मान के चलो में को करना है कि इसी वाले div को bold करना हमने heading डालनी है च्छल तो वो कहाँ पर डालोगे कोई है parameter पहला तो हमने यह फिल पर कर दिया दूसरे वाले में हमने अट्रीविट डाल दिया और कहाँ डालोगे तो इसके लिए फिर आपको एक और वो लिखना पड़ेगा यह react create element इसको अटागे फिर सा आपको लिखना पड़ेगा react dot create element उसके बाद h1 डालना आपको तो h1 डाल दो उसका attribute देना तो attribute अगर देना तो दे दो वन नल रख दो उसको उसके बाद value क्या रखने है hello code improve ठीक है इसको save कर दो यह refresh करो तो यह आगया तो यह दो डिव है उसके अंदर है h1 तो suppose करो आपको बिना j6 की काम करना पड़ता है तो देख रहे कुतने सारे मतलब एक tag करने के लिए react.create element लिखना पड़ता है उसके अंदर fill लिखना पड़ता मालो इसके अंदर फिर से कुछ ना कुछ में को देना है spend देना है तो फिर से दुबार इसको उठा के आपको वापिस से करना है तो यह सारा काम आपको करना पड़ेगा लेकिन हमें जब इसने दे रख किया है jsx वाली facility तुम क्यों न वो यूज करें ठीक है अब मैं बात करता हूँ बेवल की तो यह क्या काम करता है मैंने यह आपर definition में लिखिए यह क्या compiler है JavaScript क्यों compiler हमारा जो code होता है जो compile jsx into regular JavaScript जो browser होते हैं उन browser को हमारा code समझ भी तो होना चाहिए न हमने क्या लिखा हुआ है तो उसको जो browser समझ सके उस language में मतलब उस regular JavaScript में convert कर देता है जैसे कि मान लो हमने यह लिखा है h1 hello code improve यह हमें पता है कि यहाँ पर यह यह चीज़ हो रही है react.create element लेकिन इसको कैसे पता तो उसके लिए वेवल काम करता है जैसे कि मैं दिखा देता हूँ आपको वेवल में लिखता हूँ आप बेवल की साइड पर जाओगे यहाँ पर try it out तो यहाँ पर यह देखो आप कुछ भी करोगे इसमें जैसे हमें यह वाला code लिखना है कि यह code तो हमारा भाई smart code एक तरह से और इसको normal जावा स्क्रीट में कैसे बनेगा तो यह देखो यह बनेगा react.dom render और इसमें सेम बनाया react.create element पहला लिख दिया h1 दूसरा null क्योंकि कुछ है ही नहीं सेम अगर मैं इसको यहाँ पर आगर class name अगर कुछ में मैं दे देता class name और यहाँ पर जाके मैं इसको change गरता ह। तो देखो जो हमारा जो code है jsx वाला code है उसको बेवल ने convert कर दिया अपने simple javascript में जो की javascript में ऐसा हो जाएगा इसका react.dom.render react.create element h1 उसके बाद आपका class name और फिर है simple हमारा content hello code improve ठीक है तो यह काम करता है आपका बेवल और बाकी इसको ना deeply में आगे की वीडियो में बताऊंगा जब react complete हो जाएगे ना उसके बाद में बेवल को deeply समझाओंगा आपको की कैसे कैसे की इसके अंदर और भी सारी चीज आएंगे तो गाज की वीडियो में इतना ही है बाकी फिर मिलते नेक्स वीडियो में अगर आपको यह पूरी वीडियो समझागे तो प्लीस लाइक कर देना और चैनल सब्सक्राइब कर हमारा और वीडियो देखने के लिए थैंक यू